Shan Masood पाकिस्तान के कप्तान साहब वो ये बात कह रहे हैं कि पिच की वजह से हम लोग मैच हार गए क्योंकि पिच को जज करने में हम लोगों ने गलतियां की। नहीं सर, नहीं सर, आपने गलतियां पिच को जज करने में नहीं की, बल्कि आपने गलतियां इसलिए की है, आपकी तरफ से क्या गलती हुई है वो ये कि आपने अबरार अहमद को नहीं खिलाया, आपने 448 रन पे डिक्लेयर किया। डिक्लेयर करना अच्छी बात है, ब्रेव कॉल था, सही बात है, लेकिन आपके बॉलर्स जो है वो पूरी तरह से बेकार हो चुके हैं। टेस्ट क्रिकेट खेलने के जैसे बॉलर नहीं है जिनमें एक ऐसी माइंडसेट हो जहां पे आप ये कह सकते हो कि ये हमारे बॉलर है और ये बॉलर हमारे 20 विकेट निकाल कर दे सकते हैं। ऐसे गेंदबाज आपके पास नहीं है। आपने captaincy में कई जगह पे मिस्टेक्स किए हैं, वहां पर आपको ध्यान देना चाहिए था। बहुत कुछ आपसे गलतियां हुई है और अच्छी बात यह है कि आपने गलती को माना कि आपने गलती की है, लेकिन आप बहाना बना रहे हो कि पिच की वजह से, उसको जज करने की वजह से हम लोग मैच हार गए। नहीं, आप पहले गेंदबाजों की वजह से मैच हारे हैं और उसके बाद अगर ड्रॉ हो भी सकता था तो आपके बल्लेबाज जो है सबके सब फ्लॉप साबित हुए हैं। Shan Masood, सैम अयूब, अब्दुल्ला शफीक, बाबर भाई, सऊद शकील, हर किसी ने इस हार में अपनी तरफ से पूरा का पूरा योगदान दिया है और इसी वजह से आपकी टीम जो है मैच हारी है। कलेक्टिवली आप लोग हारे हैं और ब्लेम सबसे ज्यादा जाता है कप्तान पर, क्योंकि जब बाबर आजम कैप्टन था तब सबसे ज्यादा कप, कप्तान पे ही ब्लेम जाता था और कप्तान ही फंसता है। ये बात हमेशा याद रखें आप कि कप्तानी जो है वो बहुत ही ज्यादा एक ऐसी एक ऐसी जॉब है कि आप कुछ भी कर लो, जीत जाओगे तो लोग आपको याद उतना ज्यादा क्रेडिट नहीं देंगे, उतना ज्यादा क्रेडिट नहीं देंगे, लेकिन अगर आप हार जाओगे तो सारा का सारा ब्लेम जो है वो आता है कप्तान पे ही। ये कहते हैं ना कि थैंकलेस जॉब होता है कप्तानी, वही थैंकलेस जॉब है। आप कितना भी अच्छा कर दोगे, आप बताओ इंडियन टीम के सबसे बड़े लेजेंड कप्तान एम एस धोनी, तीन ट्रॉफी उन्होंने हम लोगों को जिताई, लेकिन आज भी कई लोग उन्हें अलग अलग नामों से बुलाते और बोलते हैं कि ये टूर्नामेंट हार गया, वो टूर्नामेंट हरवा दिया, ऐसा करवा दिया, वैसा करवा दिया। ये कप्तानी नहीं है भाई साहब, ये आग का दरिया है और उस पर जो है डूब के जाना है। तो ऐसा ही है कप्तानी। तो अभी से ही आदत डाल लीजिए, क्योंकि आपके खिलाड़ी तो सुधरने वाले हैं नहीं। अगर सबने जिम्मेदारी उठाई होती तो शायद आज मैच आप हारते नहीं, ड्रॉ होता और अगला टेस्ट मैच में आप comeback करने की कोशिश करते।
अब तो ऐसा हो गया कि बांग्लादेश यहां से टेस्ट सीरीज हार नहीं सकता है, वो जीत सकता है। अगला मैच अगर ड्रॉ करवा दिया तो वो सीरीज जीत लेगा, घर में आपको हरा के जाएगा। तो समझिए कि कितनी ज्यादा बेइज्जती होगी ये कि आप बांग्लादेश जैसी टीम से आप हार रहे हो। डब्ल्यूटीसी में आठवें नंबर पर पाकिस्तान की टीम पहुंच गई है। इससे ज्यादा शर्मनाक क्या होगी कि एक टाइम यही पाकिस्तान की टीम टेस्ट में नंबर वन टीम हुआ करती थी और आज आठवें नंबर पे है। इसका जिम्मेदार कौन है? क्या अकेला बाबर आजम है? नहीं, आपके गेंदबाज है जिनमें यह काबिलियत नहीं है कि वो 20 विकेट निकाल सकते हैं। इवन अपने घर में आपने होम कंडीशंस का फायदा तक आपको उठाना नहीं आया, तो आप ये सिर्फ अकेले कैसे कह सकते हैं कि पिच की गलती है? आप अपने क्यूरेटर को बाद में बोलिएगा, आप पहले खुद की बल्लेबाजी देखें कि आपने किस तरीके से आज तक बल्लेबाजी की है। आपका आखिरी शतक Shan Masood साहब आया था 2020 में, चार साल से आपने एक सेंचुरी तक नहीं लगाई है, गिन के दो तीन फिफ्टी आपने लगाई होगी। तो भाई 28 के एवरेज वाला अगर कप्तान बन सकता है बस इसलिए क्योंकि वो अंग्रेजी बोल सकता है, ये काम तो सिर्फ पाकिस्तान में ही हो सकता है। अगर ऐसा ही चलता रहा तो हमेशा पाकिस्तान क्रिकेट का डाउनफॉल ही होगा। आप अच्छा माने या ना माने, आप एग्री करें या ना एग्री करें, लेकिन this is the downfall of Pakistan cricket. और इसको समय रहते हुए अगर नहीं सुधारा गया तो आने वाले टाइम में पाकिस्तान की टीम जो है बांग्लादेश से भी ज्यादा गई गुजरी हुई टीम नजर आने वाली है। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।